अग्रवाल सिवा सम्ति ने महाराज अग्रिसेन जेनती पर किया सम्मानित सिरी सिरी एक हयाराट महाराज अग्रिसेन जेनती के उपलक्ष में आईयमे हॉल में एक भब जेनती मौसब कार्कम का अजन किया गया कारकम का सुवाराम सम्ती के संदक्षा का इंट विधायक संजीव अग्रवाल ने अग्रसेन महाराज का मालेर पन करके किया अग्रसेन माविद्धाले के छातर ने गड़ेस बंदना प्रस्थुत की राधा माधप के छातर ने सांस्कितिक कारकम प्रस्थुत किये कार्टम में डक्टर अतुल अग्रवाल, सुरेंदर कुमार, अग्रवाल, सतीज कुमार, मित्तल सतीज अग्रवाल, पामासा के सम्मान को सम्मानित किया गया कारकम में समाजिक अन्चित्म उतक्रष्ट कारकने वाले उतक्रष्ट सेवा सम्मान के उपादी से सम्मानित किया गया ये अजमान सम्मान के रोप में प्यूश अगरवाल से डॉक्टर प्रवीन अगरवाल डॉक्टर पंकज राजीव अगरवाल मिस्ट्री वाले के डॉक्टर एम के अगरवाल वाके वहरी कारक्रम में मैदावी चात्र चात्राओं के साथ साथ सभी के लिए सम्मानित किया गया मुकत्ति संजी वग्रवाल दौरा समानित की अगयात जिसके यह जानकारी देते हुए कहा कि महामंत्री राजी बूवना दौरा आये हुए सभी और उसल संचालप है यह धार्मिक भाव के व्यत्ति हैं कृष्ण भर्त हैं आज महराजा अगरसेंजी महत्ता है वही करीब की सेवा से मिलता है और इस ने बड़ी कोई आतर संदुस्ती नहीं है और यह हमारा समाज मेरं तक कर भी राए है लेकिन हमारे समाज में जो असमांता है उसकी भी जिम्मेदारी हमारी सबकी बनती है और जगए जगए पर हमारी संस्ताएं हमारे समाज के लोग आगे वरजड़ के इस कारिये को करते थी जिम्मेदारी को निभाते लेकिन एक बात जो मैंने महसूस की कि हमारे समाज के लोग बहुत स्वाभी मानी होते हैं कष्ट तो उठाते हैं दुख सहलेते हैं लेकिन किसी से मांगते नहीं ऐसे परवारों में ऐसे लोगों तक पहुचने का काम उनके दुख दर्द में शामिल होने का काम हम समाज के लोगों का है और मैं आप सबसे ये प्रातना करूँगा निभेदन करूँगा कि हम अपने शहर में अपने समाज में अपने गली महले में पडोस में जिनके बारे में ऐसे परवार हैं जो कस्टों में हैं दुखों में हैं या किसी अवाओं से ग्रस्त रहे के जीवने आपन कर रहे हैं हम सब लोग सामर्थवान हैं ऐसे लोगों के घर जाके और उनको सम्मानित करके उनके सम्मान को बढ़ाने का काम करें उनके हम सयोगी बने उनको हाथ से हाथ बढ़ा के आगे साथ का काम करें निश्यत रूप से हम लोग कर रहे हैं लेकिन इसको अगर हम आगे बढ़ाने का जिम्मेदारी से काम करेंगे तो जो सुख जो सुख आपको ईश्वर की भक्ती से मिलता है उससे बड़ा सुख शांती आपको इस कारिये से प्राफ दोने मादा है